हेलो दोस्तों तो हम आज बात करने वाले हैं SSC MTS 2022 की CUT OFF के बारे में और जानेंगे कि कैसे नब्बे वाला सेलेक्ट हो जाएगा और 110 नंबर वाला बाहर हो जाएगा। ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं। और आप अगर इस चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। तो देखिए जो टोटल फॉर्म फिलअप मतलब टोटल जो वैकेंसी है वो साढ़े बारह हज़ार प्लस वैकेंसी हैं। जिसमें हवलदार और एमटीएस की वैकेंसी अलग अलग है, ठीक है। तो और जो टोटल फॉर्म फिल हुए थे वो चौवन लाख फॉर्म फिल हुए थे और जो एग्ज़ाम दिया है बच्चों ने लगभग वो बाईस लाख बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है अप्रॉक्स। तो लगभग चालीस बयालीस परसेंट इसकी अटेंडेंस रही है, ठीक है। तो चलिए अब समझते हैं कि जो नब्बे वाला नब्बे वाला कैंडिडेट कैसे बाहर हो जाएगा। एक्चुअली जिसकी इजी शिफ्ट आ गई है, रैंक आईक्यू और रैंक मित्रा पर आपने अपनी रैंक चेक कर ली होगी और उसमें इजी शिफ्ट और आसान शिफ्ट आपने देख ली होगी। तो उसमें किसी बंदे के अगर मान लो 110 नंबर हैं तो उसके तो हो जा रहे हैं 100 नंबर हो गए किसी के, किसी 102 हो गए, इस तरीके से। और जिसके नब्बे नंबर हैं उसके 114 नंबर हो गए, उसके 120 नंबर हो गए। एक्चुअली जो ये नॉर्मलाइजेशन होता है ना, इसमें ये रैंक आईक्यू और रैंक मित्रा पे जो ये करते हैं, ये लगभग 80 परसेंट बिल्कुल सही जाता है। मतलब कि किसी के अगर 20 नंबर बढ़ के बता रहा है ना उसमें रैंक आईक्यू पे, तो उसके लगभग 15 नंबर तो बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे। पाँच नंबर का गैप फिर भी आ जाता है क्योंकि ये कम डेटा में इतना रहता है, ठीक है। तो ऐसे ही जिसके एक सौ दस नंबर हैं तो उसके घट रहे हैं और जिसके ज़्यादा इजी शिफ्ट और आसान शिफ्ट का ये सारा खेल है, ठीक है। कौन सी इजी शिफ्ट है, कौन सी आसान शिफ्ट है, वो आपने यूट्यूब पर दुनिया भर की वीडियो इसमें अपलोड हो गई है एमटीएस में, वो आपने देख ही ली होंगी। चलिए मैं आपको सीधी CUT OFF बता देता हूँ, इससे नीचे CUT OFF जाएगी नहीं, बिल्कुल एक्यूरेट CUT OFF होगी ये जो मैं आपको बताने वाला हूँ। और ये जो CUT OFF है, ये CUT OFF जो है ये है नॉर्मलाइज्ड मार्क्स पे, ठीक है। तो देखिए CUT OFF ये है हमारी अनरिजर्व की 115 CUT OFF रहेगी और इसमें प्लस माइनस तीन का गैप रहेगा, ठीक है। यानी कि यू आर की CUT OFF एक सौ बारह भी जा सकती है और एक सौ अट्ठारह भी जा सकती है, प्लस माइनस तीन का गैप रहेगा। O B C cut off एक सौ बारह और एस सी की CUT OFF एक सौ छः नंबर, ठीक है। और एस टी एस टी की लगभग हंड्रेड के लगभग प्लस माइनस तीन का एरर है इसमें भी, और ये O B C S C में प्लस माइनस तीन का एरर है। ई डब्ल्यू एस की CUT OFF एक सौ ग्यारह नंबर जाएगी। और जो जितने भी आरक्षित कैटेगरी जो रह गई ओ एच वी एच इस तरीके से, उनकी CUT OFF लगभग 105 प्लस नंबर उनके होने चाहिए, तभी उनका भी सिलेक्शन हो पाएगा, ठीक है। तो ये बिल्कुल एक्यूरेट CUT OFF थी। अगर आप इस चैनल पर नए आए हो तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। इस पर ऐसी ही आपको अच्छी वीडियो मिलती रहती हैं।